आपको अच्छे से पता है चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में अगर, तो चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य के पास कुछ भी नहीं था। चाणक्य था एक मजा हुआ गुरु और चंद्रगुप्त मौर्य था एक समर्पित शिष्य। याद रखिएगा, मजा हुआ गुरु, स्किल्ड गुरु और एक समर्पित शिष्य की कहानी। घनानंद उस समय इतना ताकतवर था। हम सिकंदर महान के बारे में सुनते हैं कि अरे भाई सिकंदर महान, लेकिन सिकंदर महान भी अपनी हिम्मत छोड़ गया था जब उसे पता चला कि मगध की सेना यानी घनानंद यानी नंद वंश के अंतिम शासक की जो सेना है वो बहुत ताकतवर है। सिकंदर यानी इंडिया के बॉर्डर एरिया से ही लौट गया। आप सोचिए, इतना ताकतवर व्यक्ति, और घनानंद का जो सेनापति था भद्रशाल, वो उस समय के इतिहास का सबसे बड़ा ग्लेडिएटर योद्धा सेनापति था। लेकिन उसके बावजूद भी एक स्किल्ड यानी मजे हुए गुरु ने, स्किल्ड यानी मजे हुए गुरु ने और उसके साथ साथ चंद्रगुप्त यानी समर्पित शिष्य ने, दोनों ने मिल करके भारत के पहले अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की। ये कैसे हो पाया? याद रखिएगा, ये इनोवेशन से। इनोवेशन का मतलब क्या होता है? जैसे हम आपके लिए चैनल लेके आ रहे हैं, उसी के साथ इसको मैं इंटरलिंक कर रहा हूं। यानी इनोवेशन से कैसे? अब आप सोचिए, घनानंद के पास इतनी बड़ी सेना है, पूरा 360 उसके पास सब है, और चंद्रगुप्त के पास कुछ नहीं है, और वो राज्य से बाहर रह रहे हैं। अब राज्य से बाहर रहेंगे तो आदमी कहां पाएंगे? सेना बनानी है तो हमें तो आदमी चाहिए ना, राज्य के अंदर आदमी चाहिए, तो हम आदमी कहां से लाएं? उन्होंने क्या किया, रिसोर्स को मैनेज करना यानी इनोवेशन करना स्टार्ट कर दिया। और जो भी चोर थे, जो भी म्लेच्छ थे, जो भी आदिवासी आबादी थी उस समय की, उन सबको उन्होंने इकट्ठा किया। सोचिए, जिनका जीवन कभी भी अनुशासित यानी डिसिप्लिन नहीं रहा, यानी चोर का काम क्या होता है? चोरी करना। यानी सीमा पर जो जातियां रहती थी, वनवासी समूह जो रहते थे, जो कि किसी भी प्रकार से अपने लाइफ के प्रति ट्रेन नहीं थे, आर्मी की तो बात ही छोड़ दिए। एक समर्पित शिष्य ने, एक मजे हुए गुरु ने उन चोरों की, म्लेच्छों की, आटविक जन यानी वनवासियों की जो सेना है, मतलब के जो लोग थे, उनको एक अच्छी सेना के रूप में कन्वर्ट कर दिया और उसी सेना ने प्रशिक्षित घनानंद की सेना को हरा दिया। तो याद रखिएगा, इनोवेशन आपको ऐसे ही करना है। इनोवेशन हम लोग इस चैनल पे आपको इसी प्रकार से सिखाएंगे। 1 जून को इंडिया का पहला डेडिकेटेड मेंस यूट्यूब चैनल हम सब आपके सामने लेके आ रहे हैं। नवीन सर उसमें यानी ये यंग हैं, एनर्जेटिक हैं, बहुत अच्छा इनका कॉन्सेप्ट है, वो भी रहेंगे। ब्योमकेश सर रहेंगे, आपके इस चैनल के यानी प्रारंभिक जो सदस्य रहे हैं वो।